तो जैपुर से आपको बड़ी खबर दे दे, CM गैलोट के आज के क्या कारिक्रम रहने वाले हैं वो आपको बता दे सुब़ 11 बजे कोटपुतली बहरोड CM जाने वाले है, काचुवास में प्रतिमा अनावरन समारों में शिर्कत करेंगे और दोपैर दो बजे दिद्वाना CM गैलोट पहुँच जाएंगे, दिद्वाना में युवास से समबात करे वाले है, शान सारे पांच बजे जैपुर लोटेंगे गैलोट, क्या कारिक्रम रहने वाले हैं वो हम आपको बता रहे है, जैपुर से ये बड़ी जानकारी, सुब कारिक्रम का लोकात पांच लान्यास यहाँ पर करते हुए नजर आ रहे है, दिद्वारा में युवास से समबात करेंगे, और शान सारे पांच बजे जैपुर सीम अशोग गैलोट जाएंगे, सुबह ग्यारे बजे देखे कोड़ पुतली बहरोड सीम पहुच जाएंगे, और दोपैर दो बजे दिद्वाना सीम गैलोट पहुच जाएंगे, जैपुर से ये बड़ी जौनकारी दिद्वाना में युवास से समबात करेंगे, और देखे अब सीम अशोग गैलोट हर एक स्तर पर यहाँ पर समबात करते हुए नजर आ रहे हैं, कल भी समबात कारिक् पिछले कई दिनों से एक से बढ़ करके एक सोगात वो प्रदेश्वाथियों को देते हुए नजर आ रहे हैं, और आज के क्या कारिक्रम रहने वाले हैं, वो हम आपको बता रहे हैं, दो पैर दो बज़े देखे दिद्वाना पहुचेंगे, दिद्वाना में युवाव से समबाद करेंगे, एक तरफ जखे बिजेबी भी पूरी रनलीती से जुटी हुई है और एक तरफ कॉंग्रेस भी, और अगर सियम अशोग गैलोद की बात करें तो युवाव से समबाद करेंगे, ये कहा जा रहा है कि इस बार युवाव पर भी पूरा फोकस रहने वाला है क्योंकि युवाव को इस बार मौका दिया जाएगा, ये भी कहा जा रहा है चुनाव में, तो जैपूर से ये बड़ी जौनकारी सियम अशोग गैलोद का ताबरतोर दोरा देखने को मिला है, पिछले कई दिनों से जो तस्वीरे सामने आई, उसमें देखिए, लगतार सिय हम अशोग गैलोद करने वाले हैं, शाम सारे पाच बजे जैपूर अशोग गैलोद लौटेंगे